नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम PIYUSH RAI और आप देख रहे हैं THE QUESTIONHourBharat. आप लोगों को पता है कि हमारे जवान आए दिन बॉर्डर पे शहीद होते हैं। अभी मैं ये टर्मिनोलॉजी इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को लगे, आप लोगों को पता चले कि मैं बात कहना क्या चाहता हूँ। तो उनके लिए यही टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है कि जवान शहीद हो गए। लगता है कि वाह, कितने मतलब अच्छे शब्दों में उनके सम्मान में हमने कुछ बोला है। पर आगे आपको जब मतलब पता चलेगा कि हमें सही शब्दावली यूज़ क्या करनी चाहिए, हम लोग शहादत, शहीद उनको बोल के उनकी इंसल्ट कर रहे हैं, उनकी इतनी बड़े, उनके इतने बड़े बलिदान का जो सबसे बड़ा दान माना जाता है बलिदान, उन्होंने दिया, और हम क्या कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि वो शहीद हो गए। आपको इसका मैं प्रूफ भी दूंगा मैं क्या बात कर रहा हूँ, और तारिक फ़तेह के मुंह से भी मैं सुनाना चाहता हूँ। तो आप इस वीडियो में पूरा बने रहिए, इन्फॉर्मेटिव लगे तो शेयर करिए, इस भ्रम को दूर करिए और मांग करिए ट्विटर पे, यहाँ पे, वहाँ पे, हर जगह कि सरकारें सही शब्दावली का प्रयोग करना शुरू करें और ऑफिशियली इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करें कि आज के बाद शहीद या शहादत ऐसा कोई टर्म इस्तेमाल नहीं किया जाएगा हमारे जवानों के लिए। क्यों, आप ये आगे वीडियो में जान जाएंगे। तो बने रहिएगा, अच्छा लगे तो शेयर जरूर करिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और बाकी किसी माध्यम से सपोर्ट करना चाहते हैं तो Link डिस्क्रिप्शन में दी गई है। एक थ्योरी है इस्लाम में और कुरान में भी कई जगह जिक्र है इसका कि अल्लाह की राह में जो जंग लड़ी जाएगी, अल्लाह की कॉज में जो जंग लड़ी जाएगी और जो डिसबिलीवर्स को मारा जाएगा वो है जिहाद। पहली चीज़ मैं आपको कई वीडियोस में प्रूफ भी दिखा चुका हूँ, वो जिहाद है। तो जब जिहाद में काफिर को मारते हैं और जब आपने मार दिया और मारने के बाद आप बच गए, जिंदा बच गए, काफिर से लड़ाई में आप जिंदा बच गए, तो आप हो गए गाजी, ठीक, गाजी। लेकिन अगर आप इस टर्म को याद रखिएगा, इसको बाद में रिलेट करूंगा, लेकिन अगर आप उस लड़ाई में मारे गए तो आप हो गए शहीद, ठीक है, आप तब हो गए शहीद जब आपने जिहाद किया और काफिर को मारा। आप मुझे बताइए कि हमारी आर्मी किन काफिरों को मार रही है? ठीक, टर्मिनोलॉजी में तो आर्मी ही काफिर हो गई ना, क्योंकि लड़ रही है जिन जिहादियों से। कि गाजी का मतलब होता है जो काफिरों पे जीत हासिल कर ले। और उस वक्त के लोग, मुगलों के टाइम पे जो भी है, जब हमारे देश में रहते थे, तो जिन जिन एरियाज़ में उन्होंने फ़तेह हासिल की, काफिरों के ऊपर मार के जो बच गए, बड़ी तादाद में बच गए, तो उस एरिया में किसी एरिया का नाम रख दिया गाज़ीपुर। जो आपको गाज़ीपुर एक जगह देखने को नहीं मिलेगा, कई जगह देखने को मिलेगा। हमारे पूर्वांचल में भी गाजीपुर है, बहुत बड़ा शहर है। दिल्ली में भी एक गाजीपुर है, उतना बड़ा नहीं लेकिन दिल्ली का गाजीपुर छोटा है। तो ऐसे गाजीपुर कई जगह देखने को मिलेंगे। तो आप समझ जाइए गाजीपुर क्यों है। उसी तरह से गाजियाबाद भी देखने को मिलेगा आपको। तो आज तक मतलब एक ऐसा थप्पड़ आपको उस वक्त मारा गया कि उसका निशान आज तक है और आप एक बार को नाम बदलना नहीं चाहते क्योंकि आपको उस नाम का मतलब ही नहीं पता। भविष्य में जब तक नाम रहेगा आपको इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स फील करना पड़ेगा, होना पड़ेगा कि हमको मारने वालों ने उस टर्मिनोलॉजी पे उस शहर का नाम रखा जो उन्हें कहा जाता था।
अब उसको छोड़ दीजिए, जब आपको पहले ही कहा है कि आपकी सबसे बड़ी जो चाहत होनी चाहिए वो मौत है, क्योंकि असली जिंदगी मरने के बाद शुरू होती है। तो जिसकी चाहत मौत हो उस वो तो he wants to end his life. तभी आपने देखोगे टेररिस्ट हरकत करता है और उसकी माँ तालियां बजा रही होती है, मिठाइयां बांट रही होती है। वेस्ट बैंक में आपने देखा होगा, कई और जगह भी सब मेरा पुत्र शहीद हो गया। इट इज, और वो वर्ड शहीद आप बताइए INDIA में अडॉप्ट हो गया। <laughs> शहीद का वर्ड है शहादत के अंदर मरना। How it has been incorporated in Indian language आप अंदाजा लगाइए, it is embedded there. शहीद कहते हैं ना हमारा शहीद। अरे shaheed can only be if he is dead trying to kill a non Muslim. अब दिल्ली में गाजियाबाद है तो गाजी इसलिए है कि ये वो लोग हैं जो हिंदुओं को मारने के बाद जी सके, तो वो गाजी होते हैं, तो जहां वो रहते हैं वो गाजियाबाद है। अब बस when people hating Hindus have an entire colony named after them, Ghaziabad जो पाकिस्तान में भी नहीं है।
तो अब मैंने शहीद और शहादत जो टर्मिनोलॉजी है इसका भी मतलब बता दिया, गाजी का भी मतलब बता दिया कि काफिर को मार के बच गए तो गाजी, मार के मर गए तो शहीद। उसके बाद आपको जो भी अल्लाह, जन्नत वगैरह वगैरह जो आपको चीज़ें मिलनी हैं, बहत्तर हूरें, ये सब चीज़ें होनी है वो होंगी, ठीक। तो हमारे जवान इससे कहीं रिलेट नहीं करते और उनको इस भद्दी गाली से रिलेट करना भी नहीं चाहिए। हमारे अपने देश की सभ्यता, संस्कृति, कल्चर, ट्रेडिशन जो एंशंट है, वहाँ पे प्यारा सा टर्म है, उसको कहते हैं veer gati ko pratp hona। तो क्या मैं आप लोगों से अभी एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि अब के बाद, ये जान लेने के बाद आपका पहला स्टेप होगा कि सबको अवेयर कराएंगे और दूसरा स्टेप होगा कि अपने जानने में लोगों को रोकेंगे और खुद भी इस टर्मिनोलॉजी का प्रयोग नहीं करेंगे जो होता है शहीद। शहीद सिर्फ जिहादी लोग होते हैं काफिरों को मार के, ठीक। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।